Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने वाले हैं महाजनपद काल। इससे पहले हम हड़प्पा काल और जो आपका वैदिक काल है उसके बारे में चर्चा कर चुके हैं। जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें कोर्स से रिलेटेड हैं वो सारी चीज़ें मैं उसमें आप लोगों को बता चुका हूँ। एक चीज़ आप लोग एक ध्यान रखिए कि जो हम मैप कर रहे हैं, मैप आप अपने ब्रेन में बना के चलिए कि हमें किस तरीके से मैप भी करते हुए चलना है। दोनों तीनों चीज़ें आपको मैंने कहा है कि एक ही चीज़ को हम तीन तरीके से कर रहे हैं। कुछ चीज़ें हम ट्रिक से कर रहे हैं, शॉर्ट ट्रिक से कर रहे हैं, कुछ चीज़ें हमें पढ़कर रटनी है, मगअप करनी है, और कुछ चीज़ें हमें देखनी है या उसे हम कहें पिक्चराइजेशन मेथड करना है। राइट, तो चलिए आगे चलते हैं। महाजनपद काल। महाजनपद काल में सबसे पहला जो क्वेश्चन आपका बन, बनेगा वो है आपका कि जो अवंतिका है वो किसका पुराना नाम है। तो ये उज्जैन का आपका क्या है, पुराना नाम है। चांदी के सिक्के महाजनपद काल में सबसे प्राचीनतम जो सिक्के हैं वो चांदी के सिक्के माने जाते हैं। काशी, काशी क्या थी, सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था छठवीं शताब्दी का। यह महाजनपद काल में अगर आप बात करें तो वो आपका क्या था, सर्वाधिक छठवीं शताब्दी की हम बात कर रहे हैं। काशी जो था वो सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था। उदयन वासदत्ता, इसकी एक दंत कथा है जो कि आपकी उज्जैन से रिलेटेड है। तो उदयन वासदत्ता जो है वो उज्जैन से रिलेटेड कहानी है। उसके बाद आता है जो उदयन है, ये संस्थापक माने जाते हैं पाटलिपुत्र के। तो पाटलिपुत्र के उदयन, तो आप लिखेंगे पाटलिपुत्र, पाटली के पुत्र हो गए आपके उदयन, तो आपको याद रहेगा। पाटली के पुत्र का उदय, इस तरह से आप लोग इसे याद रख सकते हैं। ये संस्थापक थे उसके। छठवीं शताब्दी में अगर हम बात करें तो जो मगध था, मगध का जो उत्कर्ष हुआ या मगध जो शक्तिशाली बनना शुरू हुआ था वो छठवीं शताब्दी में हुआ था। अंगुत्तर निकाय क्या है? अंगुत्तर निकाय एक बौद्ध ग्रंथ है और इसी से हमें पता चलता है सबसे पहले कि 16 महाजनपद हो, होते थे। तो 16 महाजनपद की जो पिक्चर है वो हम पूरा देखेंगे अभी। पहला गणतंत्र, अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें तो पहला गणतंत्र कौन सा था? वो था आपका वैशाली। और जो वैशाली था वो लिच्छवी वंश के द्वारा क्या किया गया था, स्थापित किया गया था। अब एक और जगह का नाम है वो है अस्सक या उसे अश्मक भी बोला जाता है। ये गोदावरी के तट पर था, गोदावरी नदी। तो गोदावरी नदी की आप कहेंगे कि किसकी गोद में, अश्मक की गोद में, ठीक है, अश्मक की गोद में, तो उससे आपको गोदावरी याद हो जाएगा। अर्धचंद्राकार नगर वो कौन सा था, श्रावस्ती की बस्ती अर्धचंद्राकार थी, ठीक है। तो जो श्रावस्ती है उसे आप इस तरह से रखेंगे। तो ये पूछा जाता है कि जो श्रावस्ती थी अर्धचंद्राकार नगर कौन, कौन सी जगह पर था, तो वो था आपका श्रावस्ती। तो आप जब भी श्रावस्ती लिखेंगे तो आप लोगों को अर्धचंद्राकार एक डिज़ाइन बनाइए और उसे आप इस तरह से बोल दीजिए कि ये श्रावस्ती की बस्ती में लोग बैठे हुए हैं।
गिरिव्रज या राजगृह, राजगृह या गिरिव्रज जो है वो मगध की राजधानी थी। अजातशत्रु, इसने पिता की हत्या की थी, इसलिए अजातशत्रु को सबसे पहले याद याद रखा जाता है। तो आप कर सकते हैं कि शत्रु, तो शत्रु ये अपने पिता का ही शत्रु था। मगध का राजवंश, मगध का जो राजवंश था वो हर्यक वंश, शिशुनाग और नंद, तीन चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। मगध में सबसे पहले हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और फिर आते हैं नंद वंश। तो इसको मैंने याद किया था हसन से, हसन, ठीक है। अब जो ये श है इसको हमेशा इस तरह से बनाइए, हसन, ठीक है। तो क्योंकि नंद वंश आया था, उसके बाद में मौर्य वंश आया था, तो क्योंकि जो नंद था उसे मौर्य ने ख़त्म किया था, तो आप इसे हसन इस तरह से याद रखिए। अगर आता है कि मगध में कौन सा था तो इस तरह से आप इसे याद रखिए कि मगध हसन, ठीक है, मगध अपॉन हसन, इस तरह से मगध बटे हसन, इस तरह से याद रखिए। तो हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और आपका नंद वंश। जीवक, जीवक कौन थे? ये एक प्रसिद्ध वैद्य थे। जीवक आपके क्या थे? प्रसिद्ध वैद्य थे। ये बुद्ध के काल में हुए थे। तो जीवक पूछा जाएगा कि जीवक का जो व्यवसाय था या जीवक कौन थे, तो एक प्रसिद्ध वैद्य थे। तो जीवक जीवन, तो ये वैद्य थे, ये आप लोगों को याद हो जाएगा कि ये जीवन देने वाले वैद्य थे जीवक। बिंबिसार का दरबारी वैद्य कौन था? ये थे आपके जीवक। और क्योंकि जो बिंबिसार का काल था वो आपका बुद्ध का काल भी था। उसके बाद आता है आपका चंपा। चंपा अंग की राजधानी थी, तो इसे मैंने सिंपली इस तरह से किया था कि चंपा के अंग, आप इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है, चंपा के अंग। मथुरा, मथुरा जो है सूरसेन की राजधानी, मथुरा सूरसेन की राजधानी थी। शक्तिमती या सोतिवती जो था वो चेदी लोग, लोगों की क्या थी? चेदी राज्य की, गणराज्य की क्या थी? राजधानी थी। अजात शत्रु, अजात शत्रु हर, हर्ष, हर्यक वंश से संबंधित था। अजात शत्रु जो अपने पिता का ही शत्रु था। खारवेल की हाथी गुफा अभिलेख, तो खारवेल की जो हाथी गुफा अभिलेख है उससे राजा नंद का उल्लेख मिलता है। राजा नंद का, जो नंद वंश वाला नंद। कालपी, कालपी यमुना के तट पर था। कालपी जो जगह थी वो किसके तट पर है? यमुना के तट पर। घनानंद जो थे वो सिकंदर के समकालीन थे। तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर आप देखेंगे कि जो उत्तर प्रदेश और इस तरफ का एरिया था वहाँ पर आपका क्या था, जो बिहार तक, ठीक है, तो वो मगध का था। और जो अगर हम इंडिया के मैप की बात करें तो इंडिया के मैप में इस तरह से यहाँ पर आपका क्या था, मगध का साम्राज्य था। उसके बाद क्या था, जो आपका सिकंदर था, सिकंदर डायरेक्टली उसने घनानंद या मगध पर आक्रमण नहीं किया था, क्योंकि मगध क्या था, बहुत शक्तिशाली राज्य था उस टाइम पे। तो साइड से होते हुए वो आया था और फिर साइड से होते हुए वापस चला गया था और उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई थी सिकंदर की। तो आपको याद रखना है कि जो घनानंद थे, क्योंकि घनानंद के पास जब सिकंदर आया था तो उसी से बचाने के लिए जो चाणक्य थे वो घनानंद के पास आए थे और जिसको कि चाणक्य को उन्होंने अपने दरबार से निकाल दिया था। आगे देखते हैं उग्रसेन। उग्रसेन भयानक सेना का स्वामी उग्रसेन, इसलिए उसका नाम उग्रसेन था और ये महापद्मनंद के साथ में था। महापद्मनंद के साथ में जो था वो उग्रसेन था। महापरिनिर्वाण, ये महात्मा बुद्ध के जो अगर हम बात करें कि महापरिनिर्वाण की, इसे कहा जाता है कि उनकी जो मृत्यु हुई थी वो अजातशत्रु के काल में हुई थी। हर्यक वंश का अंतिम शासक जो था वो कौन था? नागदशक। नागदशक, तब हर्यक वंश, तो नाग ने क्योंकि उसको दश दिया था इसलिए हर्यक वंश का वो अंतिम शासक था। इस तरह से आप याद कर सकते हैं। दूसरा परशुराम किसे कहा जाता है? महापद्मनंद को कहा जाता है। गृहपति, गृहपति क्या होता था? वो किसान को बोला जाता था, धनी किसान को गृहपति, गृहपति कहा जाता था। गृहपति एक शब्द यूज होता था उस टाइम, तो ये किसके लिए यूज होता था महाजनपद काल में? किसान या धनी किसान के लिए। सबसे पहले स्थायी सेना जो किसने रखी थी? स्थायी सेना सर्वप्रथम बिंबिसार ने रखी थी। 600 ईसा पूर्व भारत में सिक्कों का प्रचलन बढ़ा था। अगर हम बात करें कि भारत में सिक्कों का प्रचलन कब से शुरू हुआ था, वो बढ़ा था आपका 600 ईसा पूर्व में। और सिकंदर का आक्रमण कब हुआ था? 326, 326 बीसी ईसा पूर्व में शुरू हुआ था। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर आप लोगों को जो हमने ऊपर पढ़ा था उसे आप लोग देख सकते हैं कि जैसे ये श्रावस्ती था, तो ये श्रावस्ती किस तरह की बस्ती थी? इस तरह की, ठीक है। आपको श्रावस्ती जो था वो जगह वो इस तरह से अर्धचंद्रकार था। आप लोगों ने देखा कि वैशाली जो था जगह थी और उसमें क्या हुआ था आपका पहला गणतंत्र स्थापित हुआ था। और पहला गणतंत्र इस तरह से आप यहाँ पर इस मैप को देखते जाइए कि कहाँ कहाँ पर क्या हुआ था। अब यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है अंग, तो किसके अंग थे? चंपा के अंग। आप लोगों को याद रखना चंपा के अंग, क्योंकि चंपा क्या थी? अंग की राजधानी थी। मगध, अब आगे आपके पास यहाँ पे है आपका मगध। मगध क्या था? शक्तिशाली राज्य था और नंदवंश यहीं पर था और छठवीं सदी में इसका क्या हुआ था? उत्कर्ष हुआ था। तो ये कुछ चीज़ें हैं आप लोगों को, लुम्बिनी आप लोगों को अभी थोड़ी देर इसके बाद जो बौद्ध आएगा, ठीक है, तो आप लोगों को याद रहेगा कि अच्छा ये चीज़ हमने कहीं पर देखी थी। जैसे कौशाम्बी हो गया, काशी, काशी का वाराणसी, ओके, चेदी, हो गया आपका, ठीक है। तो ये जो ये रहा आपका अशक या अश्मक, अशक या अश्मक गोदावरी के तट पे था। तो मैंने आप लोगों को कहा था ना कि आप लोग पिक्चर से याद रखिए, तो ये है आपकी गोदावरी नदी। अब आपको धीरे धीरे जब हम अभी भूगोल पढ़ेंगे तो आप लोगों को नदियों के नाम भी याद हो जाएंगे। तो आपने क्योंकि अभी जो पहली बार हमने, ओके पहली बार तो नहीं, क्योंकि मैं आप लोगों को पहले ही भी वीडियो में बता चुका हूँ ये वाला डिज़ाइन, ठीक है। तो कुछ नदियाँ आप लोगों को यहीं से याद हो गई होंगी। तो अब देखिए ये नीचे चलता जाएगा, अभी हम इसके बाद गंगा की बात करेंगे, ठीक है। लेकिन फिलहाल आपको क्या करना है, गोदावरी। तो इसे आप सिर्फ देख लीजिए एक बार कि ये जो अश, अश्माका है या अश्मक या अशक इसे कहा जाता था, वो कहाँ पे था आपका, गोदावरी के नज़दीक में है। तो गोदावरी बिल्कुल एक बार इसे देखिए, आंखें बंद कीजिए, इसे फील करने की कोशिश कीजिए कि किस पार्ट में ये है आपके। आंखें आप बंद करने करने के बाद जिस चीज़ को आप कोशिश करते हैं वो कहीं ना कहीं आपके अवचेतन मन में चला जाता है, सबकॉन्शियस माइंड उसको ग्रैब करने की कोशिश करता है। इसके बाद देखते हैं जैसे बोध गया हो गया आपका, नालंदा हो गया। हाँ, मैंने एक एक क्वेश्चन अभी पिछले उसमें बोला था कि जो तक्षशिला है, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि तक्षशिला जो है वो किन दो नदियों के बीच में है। तो मैंने आप लोगों को शॉर्टकट भी बताया था, ठीक है, उस शॉर्टकट के जरिए आप लोगों को बताना है। तो आप देख सकते हैं कि टोटल जो हमने अभी तक किए हैं लगभग कितने फैक्ट हमने यहाँ पर सिर्फ मैप से कर लिए हैं। वन हो गया, मगध हो गया, वैशाली हो गया और वज्जी हो गया, लुम्बिनी अभी करेंगे हम इसमें, अंग हो गया आपका, नालंदा विश्वविद्यालय हो गया, तक्षशिला कौन सा हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों की नदियाँ हो गई हैं। तो धीरे धीरे आप लोग देखते जाइए कि आप लोगों को एक दिन ये पूरा मैप इतना अच्छा याद हो जाएगा, जैसे श्रावस्ती हो गया तो आप लोगों को इतना बढ़िया याद हो जाएगा कि आप लोग खुद सोचेंगे कि आ, हमने इतना कभी सोचा नहीं था कि इतना हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग मैप धीरे धीरे सारे मैप करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आपको दो नदियां मैं देके जा रहा हूं आज की इस वीडियो में, एक है गोदावरी और दूसरी कावेरी, याद रखना, ठीक है। कावेरी जो होता है, देखिए यहाँ पर आप लोगों को ध्यान से देखना है कि जो इस तरह से ये जो आपका कट पड़ता है आपका, ठीक है, ये, ये जो हिस्सा है आपका, अगर इसमें थोड़ा सा राउंड कर लूँ, ये जो हिस्सा, तो इसके थोड़े ऊपर से आपको ये कावेरी याद रखना है, बस इतना आपको याद रखना है, क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट आएंगे आपके, ठीक है। कावेरी हो गया और कृष्णा हो गया, महानदी हो गया, लेकिन आप अभी फ़िलहाल कावेरी और गोदावरी को याद रखिए अश्मक या असक के लिए। आगे चलते हैं, आगे है आपका महाजनपद और उनकी राजधानी, क्योंकि ये पूछी जाती हैं। तो मैंने पहली चीज़ पूछी आपको, आपको किसके अंग थे, चंपा के अंग थे। मगध की कौन सी है, देखिए मगध में आपको ग याद रखना है, ठीक है। मगध लिखेंगे तो गिरिव्रज या राजगृह आपको याद रहेगा, ठीक है। मगध तो ग से याद रखना। काशी का वाराणसी आप लोगों को सभी को याद होगा, ठीक है।
बहुत फेमस हो गया था जब मोदी जी वहाँ से उन्होंने चुनाव लड़ा था। वत्स, अब यहाँ पे आप जब भी बोलेंगे तो आप बोलेंगे वत्स कौशाम्बी कैसे हो, वत्स कौशाम्बी कैसे हो, इस तरह से आपको क्वेश्चन बनाना है। वत्स कौशाम्बी कैसे हो, आपको ऐसे याद हो जाएगा। वज्जी में आपका व से ही है, इसलिए आप लोग याद रखेंगे वज्जी का वैशाली से है या विदेह है, वज्जी वैशाली विदेह है। कौशल जो है श्रावस्ती, देखिए आप लोगों को ध्यान होगा कि जो पिछले उसमें हमने देखा था श्रावस्ती के सामने क्या था, कौशल था आपका। तो जो आपकी बस्ती थी श्रावस्ती वो कैसी थी, अर्धचंद्राकार थी और उनके बीच में कौशल बैठे हुए थे। कौशल एक्चुअली मुझे इसलिए याद है क्योंकि मेरे बड़े जो ब्रदर हैं उनका नाम कौशल है, तो क्या है कि मुझे इसलिए याद है कि मैंने वहाँ पर इस तरह की पिक्चर बना ली थी। तो कौशल जो थे वो कहाँ चले गए थे, आपके श्रावस्ती की बस्ती में चले गए थे। अवंती से याद रखिए उज्जैनी और महिष्मती, तो आप लोगों ने महिष्मती कहीं सुना होगा ये वर्ड आप लोगों ने, बाहुबली मूवी अभी माहिष्मती साम्राज्य आप लोगों ने सुना होगा। तो माहिष्मती साम्राज्य उज्जैन, उज्जैनी और अवंती, ठीक है, अवंती, तो हीरोइन का नाम आप लोग याद रखिए कि वहाँ पे अवंती बना लीजिए, ठीक है। अब मैं भूल गया हूँ क्या नाम था, लेकिन मैंने खुद अपने माइंड में कर लिया था कि माहिष्मती साम्राज्य किसके, किसका था, वो जो उसमें हीरोइन थी बाहुबली मूवी में, उसका नाम अवंती है, ठीक है, अवंती का है। तो इस तरह से आप याद रखें। मल्ल, मल्ल, अब देखिए मल्ल क्या होता है, मल्ल युद्ध होता है ना, तो मल्ल युद्ध को बोला जाता है कुश्ती, ठीक है, मल्ल युद्ध को क्या बोला जाता है, कुश्ती। तो आप लोगों को याद रखना है कि मल्ल युद्ध कुश्ती, कुशी से कुछ होगा, ठीक है। तो कुशीनगर पावा आप लोगों को याद रखना है। पांचाल, अहिच्छत्र या काम्पिल्य इसकी है। चेदी जो थी वो हमने पीछे देखा, सोतवती या शक्तिमती उसकी थी। उसके बाद आता है कुरु, कुरु इंद्रप्रस्थ को बोला जाता है, इंद्र सॉरी कुरु जो थी उसकी इंद्रप्रस्थ राजधानी थी। मत्स्य विराट नगर, मत्स्य तो मत्स्य मीन्स होता है मछली, तो एक विराट मछली का आप लोगों को क्या करना है, मीन्स सोचना है कि एक विराट सी मछली है, बड़ी सी मछली है विराट, आप लोगों को याद हो गया होगा। कंबोज, कंबोज घटक, कंबोज घटक। अब एक्चुअली जो मुझे याद है ये कंबोज मैंने याद किया था गढ़वाली में एक जो होता है कद्दू, ठीक है, गढ़वाली में क्या होता है इस तरह से आपका एक, सॉरी ये तो बहुत ही बुरा बना, लेकिन आप लोग अगर देखेंगे कि इस तरह से कद्दू होता है तो उसे एक्चुअल में बोलते हैं, यहाँ पे कंबोज लिखा हुआ है तो हमें इसको खिरबोज बोलते हैं गढ़वाली में, ठीक है। तो कोई भी लैंग्वेज आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने इसे खिरबोज से याद किया था, खिरबोज कंबोज, ठीक है। तो अब ये क्या है आपका घटक, घड़े की तरह है ना ये, तो इस तरह से इसको खिरबोज कंबोज से मैंने बनाया था, लेकिन आप लोग इसे किसी और तरीके से कर सकते हैं। एटलीस्ट सिक्स टू सेवन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बाकी आप लोग याद कीजिए, खुद से कोशिश कीजिए इसको।
ठीक है, लिस्ट आपके पास में है। सूरसेन मथुरा गया था, सूरसेन कहाँ गया था? मथुरा। सूरसेन मथुरा गया था। अश्मक, अश्मक पोटली बांधता था। जो अश्मक था वो क्या करता था? गोदावरी नदी के किनारे पर। अश्मक जो है वो गोदावरी के, के किनारे पर पोटली लेकर बैठा रहता था। ठीक है, अश्मक क्या करता था? गोदावरी नदी के किनारे पर बैठा रहता था। और जो गांधार तक्षशिला, उसकी क्या थी? तक्षशिला। तो ये आपको याद रखना है। तो होपफुली आप लोगों को सारी चीज़ें ये कहीं ना कहीं याद हो गई होंगी सारी चीज़ें। ठीक है, तो आप इसे क्या करेंगे, जूम करेंगे और जूम करके आप लोग इसे इस तरह से प्रैक्टिस कीजिए कि इसकी कौन सी है। जैसे काशी, काशी की वाराणसी हो गई, किसके अंग थे? चंपा के अंग थे, काशी वाराणसी। वत्स आपको याद रखना है, हम बोलेंगे वत्स कौशाम्बी, आप कैसे हैं? व से वज्जी, इसका आपको याद रखना है वज्जी का। वज्जी, वैशाली, कौशल जो थे ब्रदर हैं कौशल, वो क्या करेंगे? श्रावस्ती की बस्ती में बैठेंगे। ठीक है, अवंती किसकी थी? महिष्मती। ठीक है, इसका आप लोगों को याद रखना है। तो चलिए इस तरह से आप लोगों को ये पीडीएफ यूज करनी है। मैंने पहले ही बताया है कि पीडीएफ बनाई इसलिए गई है कि आप इस तरह से खुद का टेस्ट कर पाएँ कि कोई भी बीच में से पढ़िए कि श्रावस्ती कौन था, कौशल, ठीक है, अहिच्छत्र, काम्पिल्य किसकी थी, शक्तिमती, सोतवती, इंद्रप्रस्थ किसकी थी, इंद्रप्रस्थ कुरु, विराट नगर कौन सा था। विराट से आप लोगों को याद आएगा कि जो विराट नगर था वो विराट मछली आप लोगों ने देखी, विराट का मतलब होता है बड़ी। ठीक है, घटक, घटक कौन था, घटक जो था आपका किसके घड़ी, आ, मैंने कहा था आप लोगों को कि जो खिरबोज इसे बोला जाता था, तो इसको हमने कंबोज से याद रखा था। पोटली कौन बांध रहा था, ठीक है, गोदावरी के किनारे पे जो अश्मक था वो पोटली बांध रहा था। इस तरह से आप लोगों को ये आपको एक सेल्फ टेस्ट करना है अपना, बहुत अच्छे से आप लोग तैयारी करते रहिए। ये पीडीएफ जो बनाई गई है ये इसी पर्पज से मैंने बनाई है। अब आगे चलते हैं, यूनानी आक्रमण से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें है कि सबसे पहले पूछा जाता है कि जो सिकंदर ने आक्रमण किया था कब किया था, तो वो है आपका 326। सिकंदर ने भारत कब छोड़ा था? 325। ठीक है, सिकंदर की जो मृत्यु हुई थी वो 323। तो आप इसको इस तरह से लिखते हुए चलिए, 326, 325 एंड 323। ठीक है, अब फिर से मैं आप लोगों को बताता हूँ, फैक्ट भूल जाइए, अभी आप आपको फैक्ट नहीं पे नज़र नहीं डालनी, आपको बस डिजिट लिखनी है, 326, 325, 323। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को इसे कोशिश करनी है। अब आप लोगों को तब आप फैक्ट आप अपने आप कर लेंगे कि जो सिकंदर इधर आया था, सिकंदर फिर वापस चला गया, सिकंदर आया, फिर सिकंदर वापस चला गया और उसकी हो गई डेथ।
ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आप लोगों को याद हो जाएंगी। उसके बाद है कि सिकंदर और पोरस का जो युद्ध हुआ था, वो पोरस का युद्ध कहाँ हुआ था? झेलम नदी के। तो सांझ को चरस आप लोगों को याद आ गया होगा, सिंधु नदी, झेलम नदी। झेलम नदी थी कहाँ पे, ठीक है। तो वो आप लोगों को पिक्चर से क्लियर हो गया होगा कि एक्चुअल में जो सिकंदर की लड़ाई हुई थी या युद्ध हुआ था वो कहाँ पर हुई थी। तो आप लोग इसे जूम कीजिए और यहाँ देखिए ये रहा, तो ये है आपकी झेलम नदी। तो इसके तट पर यहाँ कहीं क्या हुआ था, सिकंदर आया था। और सिकंदर क्या हुआ था, यहाँ से नीचे नहीं आया क्योंकि वो डर गया था कि अगर वो यहाँ पर आएगा, उसके जो सेनापति थे उन्होंने कह दिया था कि हमें कई सौ, कई सौ तो नहीं बोलेंगे लेकिन कई साल हो चुके हैं और हम लोगों के पास अब हथियार नहीं रह गए हैं, लोगों के कपड़े फट चुके हैं, रहने के लिए सारी चीज़ें, तो हम वीक हो चुके हैं। तो सिकंदर ने सोचा कि ठीक है, उन्होंने उसको क्या किया, एक सलाह दी कि यहाँ से फाइट करने के बजाय हम यहाँ से निकलेंगे और नीचे चले जाएंगे। इधर से उन्होंने वज्जी, कौशल, इन सारे राज्यों को उन्होंने क्या कर दिया, तहस नहस कर दिया यहाँ से, ठीक है। तो मगध, मगध उन्होंने छोड़ दिया था, सॉरी ये जो है मगध, मगध को उन्होंने छोड़ दिया था। वो अंग यहाँ से चले गए थे और नीचे यहाँ पानी टच करके और वापस चले गए थे। तो उसी में क्या हो गया था, तो थ्री आप लोगों को याद रखना है, three two six, three two five and three two three, ये तीन चीज़ें आप लोगों को इस तरह से याद हो जाएंगी। उसके बाद आता है एक वर्ड आपको याद रखना है, डेरियस। डेरियस कौन था? पहला ईरानी शासक था जो यहाँ आया था। ईरानी आक्रमण के कुछ प्रभाव पूछे जाते हैं कि क्या-क्या उनका प्रभाव यहाँ पर होता है। तो पहली चीज़ थी खरोष्ठी लिपि का प्रचार उन्होंने किया था। उसके बाद था अभिलेख उत्कीर्ण करना, कि मीन्स पत्थरों को, पत्थरों पे लिखना शुरू कर दिया था, कि मीन्स जो भी वो करते थे काम राजा लोग, उसको पत्थरों पर लिख लिया करते थे। क्षत्रप प्रणाली, क्षत्रप क्या होते हैं? क्षत्रप पहले जो इंडिया में जैसे कोई राजा है तो वो अपने कोई गवर्नर आप बोल सकते हो, गवर्नर सिस्टम, ठीक है, कि जगह जगह उन्होंने अपने गवर्नर रखने शुरू कर दिए। फिर जो राजा थे, पहले राजा क्या करता था, खुद ही सारी चीज़ों को डील करता था, लेकिन बाद में उन्होंने अपने गवर्नर रखने शुरू कर दिए। तो क्षत्रप प्रणाली भी कब कहाँ से आई? ईरानी आक्रमण के बाद। उसके बाद घंटा आकार का गुंबज भी उन्होंने बनाना शुरू किया था और स्त्री अंगरक्षक उन्होंने रखना शुरू कर दिया। जैसे चंद्रगुप्त मौर्य के, के उसमें देखेंगे आप, अगर स्टोरी आपने पढ़ी हो, देखी हो, तो उसमें आप लोगों को पता चलेगा कि उनका स्त्री अंगरक्षक या बॉडीगार्ड वो अपने साथ रखते थे। सिकंदर के साथ भारत कौन-कौन आए थे वो भी आप लोगों को याद रखना है। कुछ लोग आए थे, वो थे आपके निर्याकस, आनिसिक्रिटस एंड अरिस्टोबुलस। तो इसी के साथ आपका जो महाजनपद काल है, यूनानी आक्रमण है, ये सारे समाप्त तो होते हैं। और आप लोगों को क्या करना है, पढ़ने के बाद एक बार अपना सेल्फ टेस्ट जरूर कर लीजिए। सेल्फ टेस्ट से ये होता है कि बार-बार आप लोग इसे करते रहेंगे, मैप में ज़रूर देखते रहिए। मैप को हर दिन कम से कम पाँच से दस मिनट आप लोगों को मैप के साथ बिताना है और टिक करते रहिए। बस आपको कुछ नहीं करना, मैप खोलिए अपने फ़ोन में। गोदावरी हो गया, ओके मुझे याद है इसके बारे में। बोध गया क्या है, ठीक है, वैशाली क्या है, वज्जी क्या है, यमुना क्या है यहाँ पे, ठीक है, वत्स क्या है, कौशल क्या है। क्या आपको इनको देखकर कुछ याद आ रहा है? अगर याद आ रहा है तो आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, नहीं आ रहा है याद तो आप लोग इन्हें याद कीजिए और प्रैक्टिस करते रहिए। धीरे धीरे आपको सारा मैप याद हो जाएगा। फिर आपको जो क्वेश्चंस आएंगे उनमें आप कॉन्फिडेंटली आप क्या कर सकते हैं, अपना जो सिलेक्शन कर सकते हैं। तो ठीक है, मिलते हैं अगले चैप्टर में, और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, कोशिश करते रहिए, पढ़ते रहिए।